मित्रों, वर्ष 2024 में नाग पंचमी कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है और पंचमी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मित्रों, हर वर्ष श्रावण मास की शुक्ल पक्ष के पंचमी तिथि को नाग पंचमी मनाई जाती है। नाग पंचमी के बावन को विशेष माना गया है क्योंकि सावन मास का महीना भगवान भोलेनाथ को अति प्रिय है, इसलिए नाग पंचमी के दिन भगवान भोलेनाथ के साथ भगवान नागदेव की भी पूजा की जाती है। मानता है कि नाग पंचमी के दिन नागों की पूजा करने से जीवन में आने वाली सभी समस्या बढ़े और समस्याएं दूर होती हैं। और जी किसी की जन्म कुंडली में कालसर्प दोष है, वह लोग नाग पंचमी के दिन नागों की पूजा करके कालसर्प दोष से मुक्त हो सकते हैं। इस दिन नाग देवता की विधि विधान पूजन अर्चन करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है, मुक्ति मिलती है। मित्रों, और पूजा करने का मुहूर्त को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में नाग पंचमी 9 अगस्त दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी। पूजा करने का शुभ मुहूर्त पाँच बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर सुबह आठ छब्बीस मिनट तक रहेगा। आशा करते हैं कि यह छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें ताकि नाग देवता आपकी हर मनोकामना को पूरा करें। फिर मिलते हैं किसी ऐसे ही रोचक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, हर हर महादेव।